किस्मत चांस, टैलेंट और हार्डवर्क का कॉम्बिनेशन होती है और जितना हम सोचते हैं उससे कहीं ज्यादा हम इस पर कंट्रोल कर सकते हैं। बहुत से लोगों को किस्मत के बारे में गलतफहमी होती है। हम ऐसा मानते हैं कि कुछ होना या ना होना ही किस्मत होता है, कुछ ऐसा जो रहस्यमय तरीके से हमारे सामने आता है और रहस्यमय तरीके से ही गायब हो जाता है। ये विश्वास करना कि लक कुछ ऐसा है जिसे प्रभावित नहीं किया जा सकता है, किसी इंसान को भाग्य के भरोसे करने के लिए काफी होता है। वो इंसान फिर यही सोचता है कि सब कुछ भाग्य भरोसे है। लेकिन निराश मत होइए, क्योंकि भाग्यशाली होने का मतलब सिर्फ अच्छे भाग्य का होना नहीं होता है, बल्कि इससे कहीं ज्यादा होता है। ये समरी किस्मत के बेसिक पहलू को समझाती है। आप देखेंगे कि ये कहाँ और कैसे होता है और इसे डेली लाइफ में कैसे मैनिफेस्ट किया जा सकता है। किस्मत को इन्फ्लुएंस करके आप अपने सक्सेस और हैप्पीनेस के चांसेस बढ़ा सकते हैं। गुड लक। ये एक बहुत कॉमन बात है कि किस्मत हमारे कंट्रोल के परे होती है और हमारे साथ ऐसा रैंडमली होता रहता है, लेकिन असल में जितना हम सोचते हैं ये उससे ज्यादा रियल होता है। किस्मत और मौका दो अलग-अलग चीजें होती हैं, लेकिन मौका किस्मत का एक हिस्सा होता है। इन दोनों को बराबर समझकर लोग अक्सर बड़ी गलती करते हैं। ये हमारे लिए समझना बहुत जरूरी है कि चांस को कंट्रोल नहीं किया जा सकता है, ये हमेशा दूसरे फैक्टर्स पर निर्भर करता है। असल में किस्मत उस मौके का नतीजा होती है जो हमें मिला है और जिसे हम अपने टैलेंट और हार्डवर्क से पाते हैं, और अपने लक को बढ़ाने के लिए हमें तैयारी और अपॉर्चुनिटी को लेने की एबिलिटी चाहिए होती है। उदाहरण के लिए देखते हैं कि इत्तेफाक से एक पार्टी में आपको एक इन्वेस्टर के पास वाली सीट मिल गई है। आपका आइडिया सुनने के बाद उन्होंने डिसाइड किया कि वो आपको आपकी कंपनी की नई शुरुआत के लिए कुछ कैपिटल प्रोवाइड करेंगे। अब कुछ लोग इसे किस्मत का एक रैंडम स्ट्रोक कहेंगे, लेकिन नोटिस कीजिए यहाँ पर इस कहानी के दो हिस्से हैं। पहला सीटिंग अरेंजमेंट और दूसरा आपने कैसे उस सीटिंग अरेंजमेंट को हैंडल किया है। पहला हिस्सा संयोग से हुआ, लेकिन दूसरा हिस्सा किस्मत है, जो कि किसी भी समय किसी को भी अपना आइडिया सुनाकर कन्विंस करने की आपकी एबिलिटी पर निर्भर करती है। इस बारे में सोचना समय बर्बाद करने जैसा होगा कि चांस को आप कंट्रोल कर सकते हैं। आपको इस बात को इग्नोर करना चाहिए कि आप अपने मौकों को कंट्रोल कर सकते हैं, बजाय इसके आपको ध्यान देना चाहिए उस बात पर जो आपको प्रभावित करती है, जो है आपकी किस्मत। एक स्लॉट मशीन का उदाहरण लेते हैं। अगर आप इस बात के लिए श्योर हैं कि तीन में से दो चेरी हमेशा लाइन अप रहेंगी और बहुत क्यूरियस और हार्ड वर्किंग भी होंगी, तब इस बात की संभावना बहुत बढ़ जाती है कि तीसरी चेरी किसी न किसी पॉइंट पर गिर जाएगी या हार जाएगी। असल में हम में से बहुत से लोग इस बात को समझते हैं। लेखक के द्वारा कंडक्ट किए गए एक नेशनल सर्वे में ये बताया गया है कि 67% लोग इस बात पर भरोसा करते हैं कि कड़ी मेहनत ने उनकी लाइफ में उनके लक के लिए अच्छा साथ निभाया है।
और 64 परसेंट लोग ऐसा सोचते हैं कि क्यूरियोसिटी और अपॉर्चुनिटी को हासिल करने पर हमारा लक डिपेंड करता है। तो आपने देखा यहाँ पर रैंडम चांसेस से भी कहीं ज़्यादा किस्मत मौजूद है। आगे आप सीखेंगे कि किस्मत को पाने के मौकों को कैसे बढ़ाया जा सकता है। अपनी जिद से अपने लक को इंक्रीज कीजिए। खुद को उस जगह रखें जहाँ पर किस्मत है और फ्लो के अगेंस्ट जाइए। हर कोई किस्मत को अपनी मुट्ठी में करना चाहता है और यहाँ पर आपके लिए एक अच्छी खबर ये है कि आप कुछ तरीकों की मदद से अपनी डे टू डे लाइफ को बदल सकते हैं और किस्मत को इम्प्रूव कर सकते हैं। पहला मेथड ये है कि आपको अपने आइडिया के लिए कड़ी मेहनत के साथ ही जुनूनी और जिद्दी बनना पड़ेगा। किस्मत भी उन्हीं का साथ देती है जो कि कभी गिव अप नहीं करते हैं, चाहे पूरी दुनिया ही क्यों ना हार चुकी हो। Best selling author John Grisham ने कभी गिव अप नहीं किया, जबकि उन्हें 28 पब्लिशर्स ने बुक पब्लिश करने से मना कर दिया था और आज वे 275 मिलियन बुक्स को ग्लोबली सेल कर चुके हैं। जिद और जुनून आपकी हेल्प कर सकते हैं, लेकिन जो सच में इफ़ेक्टिव होगा वो ये है कि आप अपने आप को ऐसी जगह रखें जहाँ पर लक हो। इस मेथड को ice hockey legend Wayne Gretzky ने कुछ इस तरह एक्सप्लेन किया है। उनका सबसे ज़्यादा स्कोर रेट इसलिए बना क्योंकि वो पक को वहाँ स्केट करते थे जहाँ वो जा रही है, ना कि जहाँ वो है। इसी तरह से अगर आप अपने आप को वहाँ रखेंगे जहाँ पर अपॉर्चुनिटी है, तब आप अपने सक्सेस के चांसेस को बढ़ा देंगे। इसलिए जो भी बॉलीवुड में जाना चाहते हैं, वो मुंबई में जाकर रहते हैं, क्योंकि वहाँ से उन्हें अपॉर्चुनिटी मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ये मेथड आपके लक को इंक्रीज तो कर सकता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आप अकेले नहीं हैं जो जिद्दी और जुनूनी हैं और जिन्होंने खुद को अपॉर्चुनिटी वाले एनवायरनमेंट में रखा हुआ है। ऐसे और भी बहुत से लोग हैं, इसलिए आपको भीड़ से अलग दिखने के लिए कुछ हट कर सोचना होगा। 1960 में एथलीट डिक फॉस्बरी ने एक यूनिक अप्रोच डेवलप की उनकी हाई जंप के लिए और उनके परफॉर्मेंस को सिक्स इंचेस तक इम्प्रूव कर लिया। उनका अजीब सा दिखने वाला mid air rotation Fosbury flop के नाम से जाना जाने लगा। यहाँ तक कि शुरुआत में एक्सपर्ट्स ने इसे डिसमिस भी कर दिया था। उसके बाद फ्लॉप ने 1968 ओलंपिक में उन्हें गोल्ड मेडल जीत कर दिया। बाद में एक्सपर्ट और उनके साथ दूसरे हाई जंप एथलीट्स ने उनकी इस अजीब सी लगने वाली टेक्निक को समझ लिया और 1972 से लेकर अभी तक फॉस्बरी फ्लॉप टेक्निक का इस्तेमाल करने वाला हर एथलीट गोल्ड मेडल जीता है। फ्लो के अगेंस्ट जाइए, अपने जुनून और समझदारी से खुद को अपॉर्चुनिटी वाली जगह पर रखिए। उसके बाद देखिए कि किस तरह से अपनी किस्मत को अपनी मुट्ठी में कर लेते हैं। नेटवर्किंग के द्वारा काम करना आपको एक लकी फ्रेमवर्क बनाने में मदद कर सकता है। यहाँ पर ऐसी बहुत सारी टेक्निक्स हैं जिन्हें आप अपनी लाइफ में अडॉप्ट कर सकते हैं, जो आपको तैयार करेंगी उस समय के लिए जब कोई नई अपॉर्चुनिटी आपके पास आने वाली होगी।
सबसे पहले आप अपने जान पहचान वाले लोगों का एक अच्छा नेटवर्क एस्टैब्लिश कीजिए। अपॉर्चुनिटी की संभावना वहाँ अधिक बढ़ जाती है जहाँ पर आप बहुत ज़्यादा करीबी लोगों के आसपास ना हो। ये इस तरह है जैसे करीबी मित्रों और परिवारों के विपरीत लोग। ऐसे लोगों का नेटवर्क बनाइए जिन्हें आप जानते तो हैं, लेकिन वो आपके बहुत ज़्यादा करीब या परिवार के ना हो। साइकोलॉजिस्ट मार्क ग्रानवेटर ने लोगों के साथ दूर के रिश्तों को बहुत ताकतवर बताया है। जब आप हर उस नए चेहरे से जिसे आप मिलते हैं अपनी नई अपॉर्चुनिटी और अवसर के बारे में बात करते हैं, तब आप उस सही इंसान तक पहुँच जाते हैं जहाँ पर आपको होना चाहिए। उदाहरण के लिए, जब आप अपनी जॉब के लिए हर इंसान से बात करते हैं, तब कोई एक इंसान ऐसा मिलता है जो आपका इंटरव्यू आपकी ड्रीम कंपनी के लिए सेट कर देता है। दूसरी टेक्निक है अपनी लाइफ में वेरिएशन लाना होगा। हमें अपनी लाइफ में और हमारी एक्टिविटीज़ में वेरिएशन लाना होगा। मल्टीपल एक्टिविटीज़ होना हमारी सक्सेस के चांसेस को बढ़ा देता है। अगर ऐसा हुआ कि हमारी एक अपॉर्चुनिटी ने ठीक से काम नहीं किया, तब हमारे पास ऐसी और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होंगी जिन पर काम करके हम उन्हें सक्सेसफुल बना सकते हैं। लेकिन उसके लिए हमें अपने लाइफ में वेरिएशन लाने होंगे, एक्टिविटीज़ को मल्टीप्लाई करना होगा। एक उदाहरण देखते हैं। फैशन डिज़ाइनर मीरा ने जब अपने बॉयफ्रेंड के साथ एक नई कंपनी स्टार्ट करने के लिए अपना एडिटिंग का जॉब छोड़ा, तब उनके बॉयफ्रेंड कपिल ने उनके एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री का काम जारी रखा, जिससे कि जब तक उन्हें अपनी फैशन कंपनी के लिए लकी ब्रेक नहीं मिल गया, उन्हें नया बिजनेस स्टार्ट करने के लिए इनकम भी होती रही और एक्स्ट्रा सपोर्ट भी मिलता रहा। लकी ब्रेक हमेशा छोटे से शुरू होते हैं, इसलिए आपको ज़रूरत होती है कि आप उन्हें पहचानें। 1928 में फिजिशियन और माइक्रोबायोलॉजिस्ट अलेक्जेंडर फ्लेमिंग एक बहुत लंबे वेकेशन के बाद अपनी लैब में वापस लौटे। तब उन्होंने देखा एक बैक्टीरिया जो कि फफूंद मारता है, किसी तरह से उनके लैब में आ गया था और एक पेट्री डिश में गिर गया था। हालाँकि उस बैक्टीरिया को पहले ही काफ़ी लोग वहाँ से निकालने की कोशिश कर चुके थे, लेकिन वे असफल रहे। क्योंकि फ्लेमिंग ने पहले से ही काफ़ी रिसर्च कर रखी थी, इसलिए उन्हें पता था कि इसका महत्व क्या हो सकता है। इस तरह से उन्होंने बैक्टीरिया को मारने की दवा पेनिसिलिन का आविष्कार किया, जिसने उन्हें 1945 में नोबेल प्राइज दिलवाया। अब आप इस बात को समझें कि किस तरह से छोटे से अवसर को बड़ी सफलता में बदला जा सकता है। आइए अब कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स देखते हैं कि ये हम लोगों की डेली लाइफ में कैसे अप्लाई होता है। हमारे करियर की सफलता में अवसर की भागीदारी हो सकती है, लेकिन लकी वही साबित हुए जो अपनी किस्मत के लिए अड़े रहे। गोल्डमैन सैक्स बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कंपनी के मालिक हैं। उन्होंने फर्स्ट ईयर एनालिस्ट की आई हुई एप्लीकेशंस को दो लिस्ट में डिवाइड कर दिया। पहली लिस्ट वो थी जो कि कंसिडर की गई, दूसरी लिस्ट वो थी जिसे डस्टबिन में डाल दिया गया। अब आप अपने आप को डस्टबिन में जाने से कैसे बचाएँगे और इस बात को कैसे इंश्योर करेंगे कि आपका नंबर पहले वाली लिस्ट में होगा?
इस बात से फर्क नहीं पड़ता है कि आप किस पोजीशन के लिए ट्राई कर रहे हैं, आपको हमेशा थर्ड लिस्ट में होना चाहिए। ये लिस्ट उन कैंडिडेट्स की होगी जो कि पहले से ही कंसिडर किए जा चुके हैं, क्योंकि वो अपनी इस पोजीशन के लिए अड़े रहे थे। दूर के रिश्तों की ताकत याद है? वो दूर के रिश्ते ही आपके थर्ड लिस्ट में आने की चाबी हैं। उदाहरण के लिए आपका कोई फैमिली मेंबर उस कंपनी में काम करता है जहां पर आप भी जाना चाहते हैं और ये आपके लिए एक बहुत बड़ा एडवांटेज हो सकता है। ये कुछ अनफेयर सा लग सकता है, लेकिन ये मैटर सिर्फ प्लेसमेंट का है। आपको ऐसे लोगों को ढूंढना है जो आपको इस तरह की जगह पहुंचा सकते हैं। जैक, जो कि एक ई कॉमर्स एग्जीक्यूटिव हैं जिनसे लेखक ने बात की, उनके अनुसार कैंडिडेट का उस पोजीशन के लिए एफर्ट हमें हमारे फाइनल डिसीजन तक ले जाता है। जैक ने बताया कि उनके पास बहुत सारे इंप्रेसिव एप्लीकेशंस आते हैं, लेकिन उन्होंने ऐसे लोगों को हायर किया जो कि या तो उनसे पर्सनली कांटेक्ट करने के लिए प्रयास करते हैं या जो बहुत दूर से आकर उस पोजीशन के लिए एफर्ट लगाते हैं या कुछ दूर के लोगों से रेकमेंड किए जाने के द्वारा ऐसा करते हैं। ऐसे लोग जो पोजीशन को पाने के लिए इस तरह का एफर्ट लगाते हैं, ये वही लोग हैं जो इस पर अड़े रहते हैं। हालांकि सिर्फ रिकमेंडेशन ही सक्सेसफुल होने के लिए काफ़ी नहीं होता है, आपको अपनी अपॉर्चुनिटी को भी बढ़ाना पड़ता है। किसी टीवी शो के लिए चुने गए तीनों ही कलाकारों के साथ ये हुआ कि या तो वो किसी फेमस पेरेंट्स के बच्चे थे या वो शो क्रिएटर्स को पहले से ही जानते थे, लेकिन उनमें से किसी ने भी इस बात का फायदा नहीं उठाया और अपने काम से ये साबित किया कि वे तीनों ही इस जॉब के लिए बेस्ट कैंडिडेट्स हैं। इसका रिजल्ट ये हुआ कि शो सक्सेसफुल हो गया। आगे हम देखेंगे कि किस तरह से प्यार में भाग्यशाली होने के लिए हम किस्मत को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। प्यार में लकी होने के लिए आपको सही जगह पर जाना होगा और सही काम करना होगा। लोग अक्सर ये बातें करते हैं कि वो कितने भाग्यशाली हैं जो उन्हें एक सही साथी मिला है, लेकिन वे लोग इस बात को रियलाइज नहीं कर पाते हैं कि यहाँ पर सिर्फ साथी होने से ज़्यादा भी बहुत कुछ है। राइट पर्सन को ढूंढने के लिए आपको राइट प्लेस पर होना बहुत ज़रूरी होता है। जैसा कि पहले बताया गया है, आपको अपने लक को इंक्रीज करने के लिए खुद को उस सही जगह पर पहुंचाना होगा जहां पर अपॉर्चुनिटी ज़्यादा होती है। यही बात आपके संभावित साथी के मिलने पर भी लागू होती है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप आर्ट पसंद करते हैं तो आर्ट गैलरी जाइए और देखें कि वहां आपको कौन मिलता है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि वो कौन सी राइट प्लेस होगी जहां पर आपके किसी से मिलने की संभावनाएं ज़्यादा होंगी। उदाहरण के लिए आप अपने किसी फ्रेंड की शादी में जाते हैं जहां पर कुल 125 लोग मौजूद हैं। यहाँ पर आपके किसी राइट पर्सन से मिलने के चांसेस ज़्यादा होंगे, बजाय इसके कि आप किसी फुटबॉल मैच को देखने एक स्टेडियम में गए जहां पर बीस हज़ार से ज़्यादा संख्या में लोग मौजूद हैं। जब आप किसी बेहतर पार्टनर की तलाश कर रहे हैं तो ऐसे ही किसी जगह पर मत चले जाएं। किसी प्लेस का चुनाव सोच समझ कर करें।
किसी बेहतर इंसान से मिलने के बाद आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात ध्यान में रखनी होगी कि परफेक्ट जैसा इस दुनिया में कुछ भी नहीं होता है। हम सभी इंसान हैं और हर इंसान में खामियां होती हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है जब आपको एक्स पार्टनर की खामियां किसी और इंसान की तरफ परफेक्ट की तलाश करते हुए ले जाती हैं। साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर बैरी श्वार्ट्ज कहते हैं कि प्रॉब्लम चॉइस करने से लेकर शुरू होती है। जब हमारे पास बहुत ज़्यादा ऑल्टरनेटिव्स होते हैं तो इसका रिजल्ट ये होता है कि हम उन चीज़ों पर फोकस करने लगते हैं जो हमारे पास नहीं है। ये बात हमारे सेटिस्फैक्शन को कम कर देती है, फिर चाहे वो चुनी गई हमारे लिए एक अच्छी चॉइस ही क्यों ना हो। लेखक के द्वारा किए गए एक नेशनल सर्वे में ये पाया गया कि लोगों से जब पूछा गया कि प्यार में किस्मत के क्या मायने होते हैं, सिर्फ सत्तर प्रतिशत लोगों ने ये कहा कि ये पूरी तरह से एक परफेक्ट पर्सन को ढूंढने के बारे में होता है। वहीं अस्सी प्रतिशत लोगों ने कहा कि ये ऐसा होता है कि अपने पार्टनर के ऊपर ज्यादा ध्यान देते हैं बजाय खुद के ऊपर ध्यान देने के। उनकी ज़रूरतों और इच्छाओं का ज्यादा सम्मान करते हैं। अपने पार्टनर को पूरा समय और एफर्ट देने के बाद आप एक स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप बना सकते हैं और ये आपको आपके प्यार के लिए लकी फील करवाएगा। प्यार में खुशकिस्मत होना इतना आसान नहीं है। इसके लिए आपको इस पर वर्क करना होता है और इसे मजबूत बनाना होता है। लाइफ में भाग्यशाली होने की शुरुआत तब होती है जब आप एक बच्चे की तरह सीखते हैं कि आपकी लाइफ का कंट्रोल पूरी तरह से आपके हाथ में है। भाग्यशाली बच्चे खुश भी रहते हैं और आप अपने बच्चों को सबसे ज्यादा भाग्यशाली बना सकते हैं, उन्हें वो सारे सिद्धांत सिखाकर जो हमने इस समरी में समझाए हैं। किसी बच्चे के लक को इंक्रीज करने के लिए आपको उन्हें अवेलेबल अपॉर्चुनिटीज के बारे में समझाना चाहिए, ना कि उन्हें एक ही पर्टिकुलर रास्ते पर चलने के लिए फोर्स करना चाहिए। डॉक्टर जेसिका लेवेंस्टीन, जो कि न्यूयॉर्क के होरास मान स्कूल में हैं, उनका मानना है कि वे बच्चे ज्यादा खुश होंगे अगर वे इस बात पर भरोसा करेंगे कि उनकी लाइफ को वो उनके हिसाब से जी सकते हैं और कंट्रोल कर सकते हैं। उन्होंने ये एक्सप्लेन किया कि वो पेरेंट्स जो अपने बच्चों को किसी स्पेसिफिक टीचर से एजुकेशन लेने के लिए अलाउ नहीं करते हैं, अक्सर अपने बच्चों के इंडिपेंडेंस और लर्निंग को खत्म कर लेते हैं। उदाहरण देखते हैं। लेखक ने एक बार अपने बच्चे के टीचर को चेंज करना चाहा, लेकिन स्कूल के प्रिंसिपल ने इस सिचुएशन को एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ देखा और खुद को इसमें इन्वॉल्व किया। आखिर में ये हुआ कि लेखक के बेटे और टीचर के बीच में एक अच्छी बॉन्डिंग बन गई और दोनों एक दूसरे के साथ पूरी तरह घुल मिल गए। लेखक ने इस बारे में भी बात की कि किस तरह से उनके पिता की आदत थी उनके रिपोर्ट कार्ड को इग्नोर करने की और वो खुद को लेकर कंसर्न रहते थे बजाय इस बात की कि उनकी बेटी कैसा महसूस करती है। अगर हम बच्चों को उनके लगाए हुए एफर्ट्स के इफेक्ट्स को खुद ही समझने देंगे, चाहे वो गलतियां ही क्यों ना हो, तब बच्चे ज्यादा अच्छी तरह से सीख पाएंगे। बच्चों को गलतियां करने दीजिए और उन्हें अपनी गलतियों से खुद ही सीख लेने दीजिए।
एक और चीज है जो आप अपने बच्चों को सिखा सकते हैं, वो है कि पारंपरिक रास्तों पर नहीं चलना है। हाई स्कूल में बिल गेट्स और पोलैंड ने एक छोटा सा डेटा एनालिसिस का बिजनेस ढूंढा जो कि सक्सेसफुल नहीं हुआ, लेकिन इसके बाद ही माइक्रोसॉफ्ट कंपनी बनी। बिल गेट्स बहुत ही आश्चर्यचकित थे कि उनके पिता ने उनके टीचर्स को ये कहा कि इसे आगे बढ़ने दीजिए, बजाय इसके कि इसे पढ़ाई पर फोकस करने को कहिए। उनके माता-पिता ने उन्हें अलाउ किया उनके हिसाब से काम करने के लिए, और उसके बाद जो हुआ, जो सक्सेस उन्हें मिली, वो तो सभी जानते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये बहुत ज़रूरी है कि अपने बच्चों को ये सिखाया जाए कि किस तरह से वो उनके डिसीजंस को कंट्रोल कर सकते हैं और सफलता को हासिल कर सकते हैं। बहुत बार ऐसा होता है जब हमारा बुरा समय अचानक से हमारे सामने आ जाता है, लेकिन बैड लक को रोकना गुड लक को एनकरेज करने जैसा होता है। इसके लिए आपको प्रिपेयर्ड रहना चाहिए और इसके लिए आपको इस सिचुएशन से समझदारी से निपटना होगा। बुरे समय से बचने के लिए उसके लिए तैयार रहना सबसे अच्छा तरीका है और ये एक छोटी सी शुरुआत करने के लिए भी अच्छा साबित हो सकता है। उदाहरण के लिए अगर हम हेल्थ की बात करें तो हमें उन छोटी-छोटी सी बातों पर फोकस करना चाहिए जिन्हें हम कंट्रोल कर सकते हैं, बजाय इसके कि हम किसी बुरे आउटकम को लेकर चिंता करते रहें। Harvard school of public health की एक स्टडी में ये पाया गया कि हर साल वन मिलियन से भी ज्यादा अमेरिकन्स सिर्फ इस बात से मौत के मुंह तक पहुंच जाते हैं क्योंकि उनको वेट इश्यूज होते हैं, वो स्मोकिंग करते हैं या उन्हें हाई ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम होता है। इन कारणों को हम रोक सकते हैं, इन्हें कंट्रोल किया जा सकता है अगर हर एक इंसान इसके बारे में सोचे तो। हम उन बातों के बारे में सोचते हैं जिनकी होने की संभावना ना के बराबर होती है, बजाय उन बातों के जो हमारे साथ हो सकती हैं। जैसे कि हम शार्क अटैक को लेकर या इबोला वायरस को लेकर चिंता में रहते हैं, लेकिन हम ये नहीं सोचते कि कार एक्सीडेंट से कैसे बचा जाए, जो कि हर दिन कम से कम हंड्रेड अमेरिकन्स की जान ले लेता है। जब बात किसी आपदा की आती है, चाहे वो प्राकृतिक हो या मनुष्य द्वारा की गई, कुछ छोटे-छोटे प्रिकॉशंस के साथ हम इन आपदाओं का सामना कर सकते हैं। क्यों ना जब हम किसी होटल में जाते हैं तो कुछ समय फायर एस्केप चेक करने में बिताएं और इस बात के लिए श्योर रहें कि फायर अलार्म ठीक से काम कर रहे हैं। अपने रिएक्शन पर कंट्रोल करके भी हम बैड लक को अवॉइड कर सकते हैं और ठीक तरह से बात करें तो आप अपने बैड लक को पॉजिटिव आउटलुक से देखते हुए गुड लक में चेंज कर सकते हैं। प्रसिद्ध लेखक ली चाइल्ड को उनकी तेरह साल पुरानी नौकरी से निकाल दिया गया, लेकिन इस बात को लेकर बैठे रहने और रोने की जगह उन्होंने अपने इस फ्रस्ट्रेशन को best selling Jack Reacher novels को बनाने में लगाया। को ऑथर ने किसी पहाड़ को चढ़ने को लेकर इस तरह से एक्सप्लेन किया है कि अगर आप किसी पहाड़ की सबसे ऊंची चोटी को छूना चाहते हैं तो आपको पहले आप जहां पर खड़े हैं उस घाटी से उतरना होगा।
उसके बाद ही आप पहाड़ की ऊंचाई तक पहुँच पाएँगे। कहने का मतलब है, आप जहाँ पर हैं, जब वहाँ से निकलेंगे, तभी आप जहाँ चाहते हैं वहाँ पहुँच पाएँगे। सिर्फ़ कड़ी मेहनत ही गुड लक को इम्प्रूव करने का एक रास्ता है, ऐसा नहीं है। लेकिन हार्डवर्क आपको आपके बैड लक से निकलने में और गुड लक की तरफ़ जाने में मदद कर सकता है। कुल मिलाकर, लक को हम जितना सोचते हैं, उससे कहीं ज़्यादा कंट्रोल में कर सकते हैं। उन प्रिंसिपल्स को फॉलो करके जो यहाँ पर दिखाए गए हैं। हार्डवर्क, टैलेंट और चांस को एक साथ शामिल करके और खुद को ऐसी जगह पर प्लेस करके जहाँ पर अपॉर्चुनिटी होने की संभावना ज़्यादा होती है। ऐसा करने से आप अपने लक को इंक्रीज कर सकते हैं। क्या करें? अपनी लाइफ को कॉम्पस के थ्रू रास्ते पर लाएँ, ना कि मैप के। ऐसी जगह तलाश करना जहाँ पर अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है, आपके लक को बढ़ा देता है। इसके लिए आपको एक प्लान की ज़रूरत है। एक ऐसा प्लान जो कि आपको रास्ते से भटकाता ना हो, बल्कि आपको अपॉर्चुनिटी तक ले जाता हो। अगर आप इस बात को जानते हैं कि आपको जहाँ पहुँचना है, वहाँ पर जाने के लिए कौन सा रास्ता चुनना है, तब आपको सिर्फ़ अपने आसपास कुछ चेंजेस करने होंगे। इसके लिए आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस और करेज की ज़रूरत होगी। लेकिन आप अपने रास्ते पर चलते हुए अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे और उसी के साथ आप अपनी किस्मत बदल सकते हैं।